नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ tutorial on this eye look. आज की वीडियो में मैंने इस्तेमाल किया है पांच डिफरेंट आईलाइनर्स को और ये सारे आईलाइनर्स हैं सुवा ब्यूटी के। मुझे ये आईलाइनर्स बहुत ही अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने इनका आज इस्तेमाल किया है। अगर आपको जानना है कि मैंने आज के आई लुक को कैसे क्रिएट किया है, then please continue watching.
सबसे पहले हम आई एरिया पर कलर करेक्शन करेंगे, तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ L.A. Girl Pro का Orange Colour Corrector और अपनी आई एरिया पर प्रोडक्ट को अप्लाई करने के बाद मैं प्रोडक्ट को अपने रिंग फिंगर की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ। आज मैं इस्तेमाल कर रही हूँ लॉरियल का Infallible Concealer in the shade Biscuit. Concealer को मैंने अप्लाई कर लिया है और अब मैं अमेज़ोन के ब्रश की मदद से कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। हमने कलर करेक्शन ऑलरेडी कर दिया था तो डार्कनेस जो है वो कैंसिल आउट हो गई है। अब हम जब कंसीलर अप्लाई कर रहे हैं और ब्लेंड कर रहे हैं तो किसी भी तरह का ग्रे कास्ट नहीं दिख रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कलर करेक्शन करें और उसके बाद कंसीलर को अप्लाई करें। डायरेक्टली अगर आप कंसीलर को अप्लाई करेंगे तो ग्रे कास्ट डेफिनेटली दिखेगा। नायका का skin genius powder in the shade warm honey इस्तेमाल कर रही हूँ मैं कंसीलर को सेट करने के लिए। ये प्रेस्ड पाउडर है और बहुत ही अच्छा फिनिश देता है ये। अब मैं आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ, तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ निक्स का एपिक इंक आईलाइनर। मैं एक ड्रामेटिक विंग लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ और ये विंग लाइनर जो है ऐसे रेफरेंस एक्ट करेगा हमारे बाकी के लाइनर्स के लिए। आज मैं इस एप्लीकेटर का इस्तेमाल करने वाली हूँ। ये है in the shade Acid Trip. ये एक ऑरेंज आईलाइनर है। ये वाटर एक्टिवेटेड प्रोडक्ट है, इसलिए मैंने एप्लीकेटर को पानी में डिप किया और उसके बाद मैंने उसे डिप किया है केक पैन में और अब मैं अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर को। ये एप्लीकेटर मेरी मदद करता है प्रिसाइजली लाइंस को ड्रॉ करने में। आप अपने पसंद का आईलाइनर ब्रश इस्तेमाल करें आईलाइनर को ड्रॉ करने के लिए। अब मैं नियॉन पिंक आईलाइनर को अप्लाई करूँगी। इस आईलाइनर का शेड नेम है Scrunchie. मैं इस आईलाइनर को अपनी विंग के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद विंग के नीचे भी अप्लाई करूँगी। मैं मैं थिन लाइंस ड्रॉ कर रही हूँ और मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं सुवा ब्यूटी के लाइनर्स क्योंकि काफ़ी पिगमेंटेड हैं, इजी टू वर्क विथ हैं, इजी टू रिमूव हैं, बहुत ही अच्छा शेड रेंज भी है। इस नियॉन ग्रीन शेड का नाम है Fanny Pack. प्रोडक्ट को मैं एक्टिवेट कर रही हूँ पानी की मदद से। अब मैं इस प्रोडक्ट को यानी इस नियॉन ग्रीन आईलाइनर को अप्लाई कर रही हूँ अपने क्रीज से ऊपर।
ये स्काई ब्लू शेड है, इसका नाम है फ्रीजी। अब हम इस केक को एक्टिवेट करेंगे ताकि हम इसे ऐसे लाइनर इस्तेमाल कर सकें। मैं पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ प्रोडक्ट को एक्टिवेट करने के लिए। अब हम लाइनर ड्रॉ करेंगे। तो मैंने क्या किया है, मैंने नियॉन ग्रीन आईलाइनर को पहले ड्रॉ कर लिया। अब मैं इस स्काई ब्लू आईलाइनर को ड्रॉ करूँगी, पर नियॉन ग्रीन आईलाइनर और स्काई ब्लू आईलाइनर के बीच में एक स्पेस छोड़ दूँगी। मैं एक बार में ही ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं अप्लाई कर रही हूँ, धीरे धीरे करके मैं प्रोडक्ट को एक्टिवेट कर रही हूँ और अप्लाई कर रही हूँ। अब हम अप्लाई करेंगे नियॉन येलो कलर। ये है in the shade dance party. इस पर्टिकुलर शेड को हम प्लेस करेंगे नियॉन ग्रीन लाइनर और स्काई ब्लू लाइनर के बीच में। आपने सही समझा है, जहां हमने स्पेस छोड़ा था वहां पर इस नियॉन येलो कलर को हम अप्लाई करेंगे। मैंने बहुत ही संभल के इस आईलाइनर को ड्रॉ किया है क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि नियॉन ग्रीन लाइनर और sky blue liner messed up हो जाएं, तो मैंने बहुत ही धीरे धीरे करके नियॉन येलो लाइनर को बिल्डअप किया है। एप्लीकेटर को क्लीन कर लिया है मैंने। अब मैं रीएक्टिवेट कर रही हूँ नियॉन येलो केक लाइनर को। अब मैं अपनी विंग ड्रॉ कर रही हूँ। सेम स्टेप्स फॉलो करके हम दूसरी आईलिड पर भी प्रोडक्ट्स को अप्लाई करेंगे। तो फ़िलहाल मैं अप्लाई कर रही हूँ निक्स का एपिक इंक आईलाइनर, जो कि ऐसे बेस एक्ट करेगा हमारे बाकी आईलाइनर्स के लिए। अब हम अप्लाई करेंगे नायका का I am black काजल। मैं इस काजल को अपनी लोअर लैश लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ। अब हम अप्लाई करेंगे एसेंस कॉस्मेटिक्स का eye pencil in the shade Sela V. ये एक सिल्वर लाइनर है। इसे मैं अपनी inner half of the lower lash line पर अप्लाई कर रही हूँ। अब हम लैशेस को कर्ल करेंगे, तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ VOV का लैश कर्लर। अब हम मस्कारा अप्लाई करेंगे, तो ये है मेरा फेवरेट मस्कारा जो कि है एसेंस कॉस्मेटिक्स का Lash Princess Mascara. ये मस्कारा मेरे लैशेस को फ्लटरी इफेक्ट देता है, वॉल्यूमाइज करता है और लेंथन भी करता है। निकाके का true matte liquid lipstick in the shade Turkish rose apply कर रही हूँ मैं अपने लिप्स पर। फर्स्ट थिंग, ये शेड बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। सेकंड थिंग, इसका फॉर्मूला इतना अच्छा है, मुझे लिप्स पर लगा ही नहीं कि मैंने लिपस्टिक लगा लिया है। बहुत ही अच्छा फॉर्मूला लगा मुझे इस लिपस्टिक का। ये इयररिंग्स मैंने शीन से परचेज़ की थी।
यह है अपना complete eye look. I hope आपको ये आई लुक अच्छा लगा होगा। मुझे शुरू से ही ड्राइंग पेंटिंग का शौक़ रहा है, इसलिए मुझे कलरफुल आई लुक्स क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब मैंने सुवा ब्यूटी के लाइनर्स को परचेज़ किया और यूज़ किया, आई वॉज़ माइंड ब्लोन। मुझे बहुत ही अच्छा लगा और इसीलिए मुझे ग्राफिक आई लाइनर्स बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके लिए किसी तरह से हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप चाहें तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे। मैं जल्द ही मिलती हूँ मेरी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.